26 जनवरी से पहली बायू सीना ने एक ऐसा कमाल कर दिया है जिससे देश वात्यू का सीना गर्द से चोड़ा हो गया है और दुश्मन का सीना धूधू कर जलने लगा है भारतिय बायू सीना ने कारगिल एयर स्ट्रीफ पर पहली बाप C-130J एयरक्राफ्ट की सफल नाइट लैंडिंग करवाई है बायू सीना के गरूर जवानों को ट्रेन करने की इस मिलेटरी एक्सरसाइस को बेहर गोपनिये तरीके से अंजाम दिया गया इस दोरान एरफोर्स के गरूर जवानों को गुपचुप तरीके से लैंड करने और तुश्मनों पर धावा भोलने की ट्रेनिंग भी दी गए बायू सेना ने रविवार को सूचल मेडिया प्रेटफॉर्म एक्सपर्ट रूई कर इसके जानकारी यानि पागिस्तान भारस सीमा पर बायू सेना अब रात के वक्त ही ओपरेशन के लिए तैयार है बायू सेना ने जो पूटे जारी किया है उसमें नाइट विजन इंस्ट्रूमेंट से कारगिल की पहाडियां और उनके बीच बसाहट डजर आ रही है एरपूर्स की तरफ से जारी वीडियो में सेना के कमांडो को टेरेन मॉस्किंग एकसरसाइस करते हुए दिखा गया ये कास तरह का सैन ने अभ्यान होता है जो तब किया जाता है जब दुश्मन से छिपकर अपने मिशन को अंजाम तक पहुचाना हो ऐसे में ये जानना जरूरी है कि स्ट्राइट्जिक तोर पर ये कितनी बड़ी कामयावी है दरसल लटाक के कारगिल जिले में स्थित कारगिल एरस्टृफ भारत की गर्नितिक तोर पर बिहद अहम है के लाइन ओप कंटूर के बेहत परीब है इसे समुद्र तल से लगभग 88-100 पीट की हुचाई पर बनाया गया है कारगिल एरस्ट्रीप पाकिस्तान से लगे सीमावर्ती शेत्र में भारत की रक्षा शम्ताओं को मजबूत बनाती है खास तोर पर कारगिल जैसे समुद्र शेत्र में जरूरी मिलिटरी सपोर्ट देने के लिखास को ये एहम है लटाक की कारगिल में जिस हवाई पट्टी पर सेना ने नाइट लेंडिंग कराई है ये इलाका मूची पहाड़ी और खने जंगलों से खेरा हुआ है ऐसे में यहाँ पर लेंडिंग काफी मुश्किल मानी जाती है और रात के अधेरे में लेंडिंग करना और भी चुनोती पुर्ण होता है विमानों को लेंडिंग के दोरान रात के अधेरे में न सिर्फ पहाडों से बचना होता है बलकि इसके लिए सिर्फ नेविगेशन का ही सहारा लेना पड़ता है बारत और पागिस्तान के बीच हुए 1999 के कारगिल यूथ के बाद कारगिल में हवाई पट्टे का निर्मान किया गया था कारगिल यूथ के दोरान भारतिय सिर्फ को मोचे तक महुचने में कटनाईयों का सामना करना पड़ा इसके बाद इलाके में एक एर स्ट्रीप बनाने की कोश्चे तेज हुई कि करगिल के उबर खाबर इलाकों में तैना सशस्त्र बलों के लिए रसद और आपाद कालिन चिकित्सा सहाथा पहुचाने के लिए लाइफ लाइफ लाइन मना जाता है भारतिवाय उसे ना कि जिन गरूर कमांडो को करगिल एर स्ट्रीप पर नाइट लैंडिंग के दोरान ट्रेंड किया गया वे फ्रीहद अफास गरूर कमांडो इंडियान एर्पूर्ट का एक ऐसा दफ्ता है जो मुश्किल से मुश्किल हालात में भी धावा बूलने में सक्चम होते हैं एक किसी भी युद्ध शेत्र में डटने के लिए ब्रेंड किये जाते हैं गरूर कमांडो गोरिल्ला युद्ध करने में पारंगत होते हैं काफी कठिन फिजिकल और मेंट्रल ट्रेनिंग दी जाती है ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी